नमस्कार, आप सुन रहे हैं radio central news. मैं हूँ Rajesh Sharma.
उच्चतम न्यायालय ने शुक्रवार को अपनी एक महत्वपूर्ण व्यवस्था में इंटरनेट के इस्तेमाल को संविधान के अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकार करार दिया है और जम्मू कश्मीर प्रशासन से कहा है कि केंद्र शासित प्रदेश में प्रतिबंध लगाने संबंधी सारे आदेशों की एक सप्ताह के भीतर समीक्षा की जाए। न्यायमूर्ति एन वी रमन, न्यायमूर्ति वी आर गवई और न्यायमूर्ति आर सुभाष रेड्डी की पीठ ने संविधान के अनुच्छेद 370 के अधिकांश प्रावधान समाप्त करने के सरकार के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर यह व्यवस्था दी। पीठ ने कहा कि बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और मत भिन्नता को दबाने के लिए निषेधाज्ञा लगाने संबंधी दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 144 का इस्तेमाल अनिश्चित काल के लिए नहीं किया जा सकता। पीठ ने जम्मू कश्मीर प्रशासन को निर्देश दिया कि आवश्यक सेवाएं उपलब्ध कराने वाले अस्पतालों और शैक्षणिक संस्थानों जैसी संस्थाओं में इंटरनेट सेवाएं बहाल की जाएं। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कुलपति एम जगदीश कुमार ने शुक्रवार को कहा कि छात्रावास शुल्क से संबंधित एचआरडी मंत्रालय की तरफ से लिए गए पूर्व के सभी फैसलों को पूरी तरह से लागू किया गया है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय और विश्वविद्यालय प्रशासन की पांच सदस्यीय टीम के बीच बैठक के बाद उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय प्रशासन जरूरत पड़ने पर एक बार फिर सेमेस्टर पंजीकरण प्रक्रिया की अंतिम तिथि को आगे बढ़ा सकता है। इस टीम में कुमार भी शामिल थे। उन्होंने कहा, छात्रावास शुल्क से संबंधित एचआरडी मंत्रालय में पूर्व में लिए गए सभी फैसलों को पूरी तरह से लागू किया गया है। यह आपात बैठक परिसर में जारी स्थिति पर चर्चा करने और छात्रों एवं प्रशासन के बीच मौजूदा गतिरोध को सुलझाने के लिए बुलाई गई थी। भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में जम्मू कश्मीर का मुद्दा उठाने पर पाकिस्तान को करारा जवाब देते हुए कहा कि इस्लामाबाद शैतानी इरादे रखता है, लेकिन उसकी बातों से कोई प्रभावित नहीं होता। संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थायी प्रतिनिधि सैयद अकबरुद्दीन ने बृहस्पतिवार को कहा, शैतानी इरादे रखने वाले एक प्रतिनिधि मंडल ने एक बार फिर झूठ फैलाकर अपनी असलियत दिखा दी है। इसे हम सिरे से खारिज करते हैं। अकबरुद्दीन ने कहा कि पाकिस्तान को मेरा आसान सा जवाब यह है कि भले ही देर हो गई हो, लेकिन मेरे पड़ोसी अपना रोग ठीक करिए। आपके झूठ और दुष्प्रचार को यहाँ कोई मानने वाला नहीं है। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की ओर संयुक्त राष्ट्र चार्टर को बरकरार रखने के विषय पर खुली चर्चा के दौरान ये बातें कहीं।
कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने नागरिकता कानून के खिलाफ शांतिपूर्वक प्रदर्शन करने वालों को जेल भेजने एवं उनके खिलाफ गंभीर मामला दर्ज करने को लेकर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की। उन्होंने कहा कि हम संघर्ष करते रहेंगे और देश की आवाज़ उठाते रहेंगे, क्योंकि सरकार जो कर रही है वह संविधान के खिलाफ है। प्रियंका वाराणसी में सीएए के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान जेल गए कार्यकर्ताओं से बात करने के बाद वहां मीडिया से बात कर रही थी। उन्होंने कहा, शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने वालों को जेल में रखा गया। इनमें से एक एकता जी की छोटी बच्ची उनका इंतजार कर रही थी। मैं इन सब से मिलना चाह रही थी। इन लोगों ने मुझसे बात की और बताया कि उनके साथ क्या-क्या हुआ। बहुत अन्याय हुआ है उन सब के साथ। कांग्रेस महासचिव वहां से इसके बाद पंचगंगा घाट गई, जहां उन्होंने वहां स्थित श्रीमठ में पूजा एवं दर्शन किए। भारत ने श्रीलंका को पुणे में खेले गए आखिरी और निर्णायक टी-20 मैच में 78 रनों से मात देकर तीन मैचों की टी-20 सीरीज पर 2-0 से कब्जा कर लिया है। टॉस हारकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी टीम इंडिया ने 20 ओवर में 6 विकेट गंवाकर 201 रन बनाए और श्रीलंका के सामने जीत के लिए 202 रनों का लक्ष्य रखा। जवाब में श्रीलंका 15.5 ओवर में 123 रनों पर ही ढेर हो गई। गुवाहाटी में खेला गया सीरीज का पहला मैच बारिश और गीली पिच के कारण रद्द हो गया था, जबकि इंदौर में खेले गए दूसरे मैच में भारत ने एकतरफा जीत हासिल कर सीरीज में 1-0 की बढ़त बना ली थी। पुणे में तो भारत ने श्रीलंका पर 78 रनों से बड़ी जीत हासिल कर सीरीज 2-0 से अपने नाम कर ली है।